नमस्कार, Newstrack के Y Factor में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्र। 2013 के बाद से 2023 तक के आंकड़ों पर गौर करें तो कनाडा में बसने वाले लोगों की संख्या इतनी बढ़ गई है कि वह संख्या किसी भी भारतीय को डरा सकती है, परेशान कर सकती है। 10 सालों में कनाडा में बसने वाले भारतीयों की संख्या 3 गुनी हो गई है। इतनी बढ़ोतरी आमतौर पर तब होती है जब किसी देश से शरणार्थियों का काफिला या जत्था निकल करके उस देश में जाकर के बसे, पर शरणार्थियों की समस्या नहीं है। इसके बाद भी भारत के लोग कनाडा में जाकर के बसना पसंद कर रहे हैं और 10 साल में उनकी संख्या 3 गुना हो जा रही है। इसकी वजह यह भी है कि अमेरिका ने अपने यहाँ वीज़ा देने के नियमों में काफ़ी कठोरता बरती है, काफ़ी सख्त कर दिए हैं। तो जो लोग अमेरिका जाना चाहते हैं उनके लिए भी कनाडा एक अच्छा गंतव्य हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय छात्रों और रोजगार आधारित अप्रवासियों में ऐसी लगातार वृद्धि देखने को नहीं मिलती है। बहरहाल यह डेटा अमेरिका में सख्त आव्रजन नीतियों को दर्शाता है। विशेष रूप से ट्रंप प्रशासन के दौरान ज़्यादा सख्ती के चलते भारतीयों ने कनाडा में प्रवास करने का चयन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। National Foundation for American Policy के इमिग्रेशन, रिफ्यूजी और नागरिकता कनाडा डेटा के विश्लेषण के अनुसार कनाडा में अस्थायी निवासी बनने वाले भारतीयों की संख्या 2013 में बत्तीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस से बढ़कर 2022 में एक लाख अट्ठारह हजार पंचानवे हो गई, जो 260 फीसदी की बढ़ोतरी को दर्शाता है। कनाडा में अप्रवासन ने दुनिया के सारे देशों के अप्रवासन को बहुत ही बौना कर दिया है। भारत के आगे चीन इकतीस हज़ार आठ सौ पंद्रह, अफगानिस्तान तेईस हज़ार सात सौ पैंतीस, नाइजीरिया बाईस हज़ार पचासी और फिलीपींस से बाईस हज़ार सत्तर लोगों ने जाकर के कनाडा में बसने की इच्छा जताई है, जो भारतीयों की संख्या की तुलना में बहुत ही कम बैठती है। हालांकि 2014 में भारतीयों से अधिक संख्या कनाडा में फिलीपींस वासियों की थी। 2004 और 2012 के बीच कनाडा में भारतीय अप्रवासन सत्ताईस हज़ार और छत्तीस हज़ार के बीच रहा। फिर 2013 से 2014 तक कनाडा में भारतीय अप्रवासी बत्तीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस से बढ़कर अड़तीस हज़ार तीन सौ चौंसठ हो गए। इसके बाद 2015 में उनतालीस हज़ार तीन सौ चालीस और 2016 में उनतालीस हज़ार सात सौ दस में अप्रवासन स्थिर रहा। 2017 में कनाडा में भारतीय अप्रवासन बढ़कर इक्यावन हज़ार पाँच सौ नब्बे हो गया। फिर 2018 में बढ़कर उनहत्तर हज़ार नौ सौ और 2019 में पचासी हज़ार पाँच सौ नब्बे हो गया। कोरोना महामारी से जुड़े मसलों और यात्रा व्यवधानों के कारण 2020 में संख्या घटकर बयालीस हज़ार आठ सौ सत्तर हो गई, लेकिन 2021 में ढील दी गई और कनाडा के आव्रजन अधिकारियों ने कनाडा में कार्य अनुभव को अधिक महत्व दिया, जिसके चलते अस्थायी निवास प्राप्त करने वाले भारतीयों की संख्या 2021 में बढ़कर एक लाख सत्ताईस हज़ार नौ सौ चालीस और बीस सौ बाईस में एक लाख अट्ठारह हज़ार पंचानवे हो गई। कनाडा में अप्रवासन करने वाले भारतीयों की संख्या में वृद्धि के दो बड़े कारण हैं। भारतीयों के लिए अमेरिका आज भी बसने के लिए सबसे अच्छा डेस्टिनेशन है, पसंदीदा डेस्टिनेशन है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने राष्ट्रपति बनने के बाद इमिग्रेशन नियमों पर सख्त पाबंदी लगा दी। ट्रंप अप्रवासन के सख्त विरोधी थे। उनके नए नियमों के नाते अमेरिका में अप्रवासन बहुत मुश्किल हो गया। दूसरा बड़ा कारण, कनाडा सरकार अप्रवासन के पक्ष में रही और उसने विदेशी प्रतिभाओं को आकर्षित करने के लिए अप्रवासन की नई नई और सुलभ नीतियां बनाई। जनवरी 2015 में कनाडा के अप्रवास को सुव्यवस्थित करने के लिए एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम को अपनाया गया। यह विशेष रूप से उच्च कुशल श्रमिकों के लिए था। अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के रूप में कनाडा में अनुभव या अस्थायी स्थिति में काम करने वालों को भी सहूलियत दी गई। जून 2017 में वैश्विक कौशल रणनीति कनाडा में शुरू हुई। एक सरकारी वेबसाइट के मुताबिक कनाडा सरकार ने कुछ इस तरह की नीतियां बनाई कि कनाडा में कोई भी कंपनी अपना कार्यालय खोल सकती है। विदेशी निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए भी कनाडा सरकार ने कई तरह की सहूलियतें दी। यही नहीं, प्रतिभाओं को आकर्षित करने के लिए भी कनाडा सरकार ने सरल और आसान नियम बनाए। कनाडा सरकार की कोशिश जिसमें अप्रवासन को सपोर्ट करना था और अमेरिका सरकार की कोशिश जिसमें अप्रवासन का विरोध करना था, अप्रवासन पर पाबंदी लगा दी थी, दोनों ने मिलकर के कनाडा में अप्रवासन की संख्या इतनी बढ़ा दी है कि आज की तारीख में यह आंकड़ा हैरत अंगेज लगता है। इस एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।